कि दोस्तों आज हमने बनाइए आलू मत्र की सब्जी बहुती स्वादिश्क्रमी है और आप भी बनाइए बहुती आसान सी रेश्पी है तो दोस्तों मैं आज आपसे कुछ कहना चाहता हूं है है शाल रहें हैं मbayर मज़õ respons क्रमान उसे कुछ हुट है और सिभूत को सब्सक्राइब करेंा आप अपसे क्या करें था कि हैं को दोस्तों परिशुक्त क्तराया है आप अपनों का थेहनर हैं हमारे चनल को फिर में जडान बहुत अलू की सब्जी क्यों कि तो टमाटर हमने काट लिए मिकसी में डाल रहें कि दोस्तो समय आफ सब्रजी ये अगरंगे में अपने अनुर घरंदी याट लिए मिक्सी में डाल दिया तो देखो यह वारा हैँ यह यह लाल मिर्च एह हल्दी है फॉलालैररी अर्वम को तो चमाटर टास्थ टालतें के दिखत दोस्तो हमारा मसाला बनके त्यार है हमेने अच्छाओ चाओ पीछ लिया इस अभ आप में इसको कडाई में डालेंगे तेल अमारा गरम होने जारा है देखिए आगे कैसे उन्सवबनाते हैं जर् relation ग Nim Wenn I sama俟 गरम हो गया अब इसमे में डालेंगे जीरा जीरह भूनने के बार अब इसे मुपने मसाले डालेंगे जो हमने और सारे टमाटर में डाल दिये थे इससे हम मसाला भूनेंगे इसके बाद हम बनाएंगे झाला मतल की सबजी लीड़ी है मासाला कि घजबी था मारा तरप गया ज्यूब्य दे levant तोड़ा ध्यान में रहा अब मैं डाल रहा हूं ज्यादा देर नहीं हुए पत्ता डाल दिये है अब इसमें हम डाल रहे हैं मसाला तो देखे दूस्तों नसाला हमारा अच्छे से बुलिया है अब इसमें हम डालेंगे अपनी मटर देखे इतना चकलर आया तो अब इसमें मटर डालेंगे तो देखे देखे दोस्तों अब हम इसमें डाल रहे हैं अटनी मटर अब इसको अच्छे से बुनेंगे इसके में लगा देखे अब इसमें हम थोड़ा रक्तन लगा देंगे अब दोस्तों अब हम दूपर लगा देते हैं पांच देखे दोस्तों अब हम देख रहे हैं अपनी मटर को ऐसी हो गये अब अब दोस्तों बहुती संदर मसाला वीनी भीनी खश्गू आ रही है देखिए उतना में अच्छा मसाला अपना है अब दोस्तों आपने आलू आलू अमने थोड़े से उबाली है इसको नहीं है इसलिए थोड़ा देर से डाल रहें आलू को अब अब हम इसमें डाल रहे हैं अपने आलू एक्टी परसंट बॉइल है अब इस पच्छे से मिला देंगे मिलाने के बाद देखिए कितने अच्छा चराया है यह देखिए इसमें लब रहे हमारा आलू मठकी सब्जी एक दम चटपटी परांफे के साथ में खाईए आप रोटी के साथ खाईए बच्चों को टिफिन में दीजिए और बाबुजी ऑफिस भी ले जा सकते हैं इसको अच्छा थोड़ा सा इसको थोड़ा सा देखिए दोस्तों निसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे अलका सा अब इसको अमच्छे से तुमा देंगे और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे लाश्ट में अनिया डाल सकते हैं इसको पुत्री गरी में जाकते हैं लेकिन हम उप परसिस में डालेंगे अध्रक के लच्छे तो अब हम इसको लगाते हैं दुटकन लगाके और इसको हम पानार्जमेंट बन पकाएंगे विए तो देखें दोस्तों हमारी सब्जी बिल्क करते हैं